अमीर और गरीब बनाने वाली दो बातें, पत्थर और पानी का संवाद। जय श्री कृष्ण दोस्तों, आज मैं आपको छोटी छोटी दो कहानियां सुनाऊंगा जो आपको सफलता के गुर सिखाएंगी। किस प्रकार आदमी बड़ा बन जाता है और किस प्रकार बड़े से छोटा बन जाता है। कहते हैं आदमी चाहे कितना ही बड़ा बन जाए पर कुछ बातें उसे कभी नहीं भूलनी चाहिए, वरना उसे राजा से रंक बनते देर नहीं लगेगी। और आदमी चाहे कितना ही कमजोर हो, गरीब हो, यदि वो दो चीजें अपने जीवन में अपना ले तो उसे बड़ा बनने से कोई नहीं रोक सकता। वे कौन सी दो बातें हैं जो अमीर और गरीब दोनों को सुननी चाहिए? तो आइए बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा सुनते हैं। दर्शक बंधु, किसी जगह पर एक नल लगा हुआ था। नल का पानी जहां गिरता था वहां पर एक पत्थर की शिला रखी हुई थी। उस जल से पानी की एक एक बूंद टपक कर हमेशा उस पत्थर के ऊपर गिरती रहती थी। वो पानी की छोटी सी बूंद पत्थर पर गिरकर चारों तरफ बिखर जाती थी और कुछ देर बाद वो हवा और धूप लगने से अतिशीघ्र सूख भी जाती थी। ऐसा रोजाना होता था। एक दिन पत्थर ने हंसते हुए उस बूंद से कहा, अरे ओ मूर्ख जल की बूंद, तू किस लिए व्यर्थ में मेरे ऊपर रोजाना टपकती रहती है और अपना नाश करती रहती है? तुझे तो पता ही है कि मैं कितना कठोर हूं। मेरे ऊपर गिरने से तू छिन्न भिन्न हो जाती है और तेरी शक्ति व्यर्थ ही नष्ट होती रहती है। तेरे टपकने से मुझे तो कुछ नुकसान नहीं होता, उल्टा तू ही नष्ट भ्रष्ट होकर सूख जाती है। ये तेरी मूर्खता नहीं तो क्या है, जो अपने आप अपना नाश स्वयं करती रहती है। दर्शक बंधुओं, पत्थर की अहंकारपूर्ण बातें सुनकर बूंद कहने लगी, हे पत्थर भाई, तुमने मेरी कोमलता देखी है, मेरी हिम्मत और लगन को नहीं देखा। मैं तुमसे टकराने के बाद भी हिम्मत हारकर शांत नहीं बैठती, बल्कि मेरा अभ्यास निरंतर जारी रहता है और मैंने ये प्रण किया है कि मुझे तेरे इस कठोर अंग में छेद करके तेरे अहंकार को तोड़ना है। तब तुझे पता चलेगा कि यदि कमजोर आदमी भी निरंतर प्रयासरत रहे तो वो भी अच्छे अच्छों को झुका सकता है, वो भी अपने मकसद में कामयाब हो सकता है। मित्रों, उस छोटी सी जलबूंद की बात सुनकर पत्थर खिलखिलाकर हंस पड़ा। कहने लगा, अरे दुष्ट बूंद, अपने से बलवान के साथ स्पर्धा करना कहाँ की समझदारी है। विद्वान लोग कहते हैं, जो मूर्ख अज्ञानता बस या अभिमान पूर्वक अपने से बलवान के साथ लड़ने जाता है या उससे बैर ठानता है, वो दीपक पर पतिंगा की भांति जलकर नष्ट हो जाता है। लक्ष्य भी वही चुनना चाहिए जिसे मनुष्य आसानी से पूरा कर सके।
जो लोग अपनी सामर्थ्य से बड़ा लक्ष्य चुन लेते हैं वे या तो नष्ट हो जाते हैं या अपनी हंसी कराते हैं। पत्थर बोला, हे जल बिंदु, तुझमें इतनी शक्ति कहाँ है जो तू मेरे वज्र जैसे कठोर शरीर को भेद सके। मुझसे टकराकर तू अपना ही नाश करेगी। कम से कम तूने अपनी कोमलता पर तो ध्यान दिया होता। समझदार लोग पहले अपनी सामर्थ्य को समझते हैं, उसके बाद शत्रु की शक्ति को समझते हैं, तब उससे लड़ने जाते हैं। हे बूंद, यदि तू अपना भला चाहती है तो तू मुझसे टकराने की अपनी जिद छोड़ दे। तेरा सोचा हुआ कभी पूरा नहीं होगा। दर्शक बंधुओं, तब बूंद कहती है, हे पत्थर, मुश्किलों से डरकर मैं अपना लक्ष्य नहीं बदल सकती, क्योंकि कहते हैं यदि हम गिरते हैं तो और अधिक अच्छी तरह चलने का रहस्य सीख जाते हैं। जीतने वाला कोई अलग काम नहीं करता, वो हर काम को अलग तरीके से करता है। याद रखो, कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं होता, जीता वही है जो डरा नहीं होता। हे पत्थर, मैंने ये तय किया है कि या तो मैं कार्य सिद्ध करके रहूंगी या फिर अपनी जान दे दूंगी। बूंद के मुख से ऐसी बातें सुनकर पत्थर घमंड पूर्वक हंसने लगा और बोला, हे जल बूंद, यदि तुझे मुझसे टकराकर मरना ही है तो मर जा, अब मैं तुझसे कुछ नहीं कहूंगा। इतना कहकर पत्थर शांत हो गया। बूंद ने भी पत्थर की बात का बुरा नहीं माना। वो गंभीरता पूर्वक धीरे धीरे टपकती रही। समय बीतता चला गया। जल की बूंद ने अपने टपकने का काम जारी रखा। एक दिन पत्थर ने देखा कि उसके वज्र जैसे शरीर पर बूंद ने एक छोटा सा छेद कर दिया है। यह देखकर पत्थर का अभिमान चूर चूर हो गया। तब पत्थर ने नम्रतापूर्वक उस छोटी सी जलबूंद से कहा, हे बहन, तू तो बड़ी कोमल थी, मेरे ऊपर गिरते ही छिन्न भिन्न हो जाती थी, फिर तूने मेरे शरीर में छेद कैसे कर डाला? तब जल की बूंद पत्थर को बताती है, हे पत्थर भाई, जब किसी को अपने ऊपर अभिमान हो जाता है, चाहे वो बल का हो या धन का हो या रूप का हो, उस समय वो लापरवाह हो जाता है। वो अपनी सुरक्षा के बारे में, अपनी शक्ति के विस्तार के बारे में, अपने विकास के बारे में सोचना बंद कर देता है और दूसरों को तुच्छ समझने लगता है। इसीलिए वो पराजित हो जाता है। किसी भी कार्य को सिद्ध करने के लिए एकाग्रता और आत्मविश्वास की जरूरत होती है। कहते हैं, जो बिना किसी भय के, असफल होने का डर किए बिना एकाग्र होकर काम करता है, वो कठिन से कठिन कार्य में भी सफलता हासिल कर लेता है।
दर्शक बंधुओं, पत्थर अब समझ चुका था कि सफलता का असली रहस्य क्या है। निरंतर के प्रयास और आत्मविश्वास के बल से कठिन से कठिन कार्य भी सिद्ध हो सकता है। बूंद कहने लगी, हे पत्थर भाई, कभी बड़े होने का, ऊंचे पद पर बैठने का, शक्तिशाली होने का अभिमान मत करना। समय एक दिन हर किसी का आता है। बूंद बोली, हे पत्थर भाई, इस संबंध में मैं तुम्हें एक और कहानी सुनाती हूं, जरा ध्यान से सुनो। एक बार की बात है, समुद्र किनारे एक नारियल का पेड़ खड़ा था जिस पर नारियल लगे हुए थे। नारियल को अपने ऊंचे होने का बड़ा गुमान था कि मैं इतने ऊंचे स्थान पर साफ स्वच्छ वातावरण में रहता हूं, गंदगी तो मुझको कभी छू भी नहीं सकती। एक दिन नारियल वहीं पड़े हुए एक पत्थर की हंसी उड़ाते हुए बोला, हे पत्थर, तेरी जिंदगी भी क्या जिंदगी है, पूरे दिन गंदगी में पड़ा रहता है, जो आता है पैर से खूंद कर चला जाता है, गंदा अपवित्र पानी तुझे स्पर्श करता रहता है, तुम चाहकर भी कभी मेरी तरह ऊंचे स्थान पर नहीं पहुंच सकते। इस तरह से वो नारियल उस पत्थर का रोज रोज अपमान करता था। पत्थर चुपचाप नारियल के अपमान को सह लेता था। एक दिन मूर्तिकार की दृष्टि उस खुरदरे पत्थर पर पड़ी जो नारियल के पेड़ के नीचे पड़ा था। मूर्तिकार ने छेनी हथौड़ी निकाली और उस पत्थर को तराशने लगा। छेनी और हथौड़ी की चोट जब उस पत्थर पर पड़ती थी तो यह देखकर नारियल और भी जोर से हंसता था और पत्थर को चिढ़ाते हुए कहता था, हाय रे बदकिस्मती, वैसे भी तू समुद्र के पानी के थपेड़ों की चोट खा खाकर इधर उधर टकरा कर बेसोबा हो गया है, फिर मनुष्यों के पैरों तले रौंदा गया है। अब यह शिल्पी छेनी और हथौड़ी से तुझे चीर कर घायल कर रहा है, तू चिल्लाने के अतिरिक्त कुछ नहीं कर सकता। धिक्कार है ऐसी जिंदगी पर जिसमें अपमान और जख्मों के अतिरिक्त कुछ भी ना मिलता हो। और मुझे देख, मेरा जीवन कितना मस्त है, मैं बड़ी शान से अपने ऊंचे सिंहासन पर विराजमान रहता हूं। दर्शक बंधुओं, नारियल हंसता रहा और खिल्लियां उड़ाता रहा, पर पत्थर ने उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया। कुछ दिनों के बाद उस मूर्तिकार ने उस पत्थर को भगवान की मूर्ति का रूप दे दिया और उसे एक बड़े से मंदिर में प्रतिष्ठित कर दिया। एक दिन उसी पेड़ के नारियल को एक व्यक्ति तोड़कर लाया और उसी भगवान की प्रतिमा पर लाकर चढ़ा दिया। अपने चरणों में नारियल को पड़ा देखकर पत्थर ने कहा, जो ईश्वर की प्रतिमा के रूप में खड़ा था, हे नारियल, ऊंचा पद पाकर व्यक्ति को कभी अभिमान नहीं करना चाहिए। नीचे स्थान पर रहने वाला भी अपनी काबिलियत से बड़े बड़ों को अपने चरणों में झुकवा लेता है। जिंदगी में सफल और ऊंचा उठने के लिए शांत रहकर संघर्षों से जूझना पड़ता है। लोगों की तरह तरह की बातों को मान अपमान सब सहने पड़ते हैं। जिसने कष्टों को सहना नहीं सीखा वो कभी ऊंचाई पर नहीं पहुंच सकता।
कष्ट सहकर मुझे जो जीवन मिला है, मुझे ईश्वर की प्रतिमा होने का सम्मान मिला है। छेनी और हथौड़ों की चोट सहकर आज मैं ईश्वर बनकर बैठा हूं। लोग मेरा सम्मान करते हैं, मेरे आगे नतमस्तक होते हैं। इसीलिए कहते हैं, जो लोग शांत रहकर चुपचाप अपना कर्म करते रहते हैं वे आदर के पात्र बनते हैं, और जो लोग अहंकारवश घमंड का भार लिए घूमते रहते हैं वे एक दिन नीचे आकर गिरते हैं। इसीलिए ऊंचे स्थान पर पहुंचकर कभी नीचे स्थान वालों का उपहास ना करें। मुनि अष्टावक्र कहते हैं कि बहुत से लोग दूसरों के दोष देखकर उन पर उंगली उठाने लगते हैं। किसी के गुण दोष निकालना ठीक नहीं है। किसी के दोष गिनने से अच्छा है कि कान में उंगली डाल ली जाए। विश्वास मानो, तुम सबसे भले व्यक्ति माने जाओगे। किसी की निंदा करना उचित नहीं है। निंदा से शत्रु बनते हैं। किसी की स्थिति को अपने से मत तोलो। ये स्थितियां समय के हिसाब से बदलती रहती हैं। यदि कोई मौन रहकर आपकी बातों को सुन रहा है तो उसे असमर्थ समझने की भूल मत करना, क्योंकि लक्ष्य वही वेदता है जिसका इधर उधर ध्यान नहीं जाता। और बड़ा होने का कभी अभिमान मत करना, क्योंकि हाथी का शरीर बड़ा विशाल होता है, परंतु वो अंकुश के बस में रहता है। क्या अंकुश हाथी से बड़ा है? छोटा सा दीपक बड़े से अंधेरे को मिटा देता है। वज्र गिरने से बड़े से बड़े पर्वत धाराशायी हो जाते हैं। जिसमें तेज होता है वही बड़ा होता है। जैसे बिना गुण के सौंदर्य व्यर्थ है, बिना सील के कुल नष्ट होता है, बिना सिद्धि के विद्या व्यर्थ है, बिना भोग के धन बेकार है। उसी प्रकार बड़ा और प्रतिष्ठित व्यक्ति तभी माना जाता है जब उसे अपने बड़प्पन का अभिमान नहीं होता, जिसके होने से औरों को कोई दुख ना हो। बहुत से लोग तो ऐसे होते हैं जो स्वयं तो सुखी हैं, फिर भी अपने सुख का सुख नहीं लेते, बल्कि जो दुखी है उसका उपहास करके सुखी होते हैं। परमात्मा ऐसे लोगों को बहुत ऊपर से गिराता है, बाद में शर्मिंदा होने के अतिरिक्त उनके पास कुछ नहीं रहता। इसलिए अपने से छोटे को कभी नींदिए मत, उसकी स्थिति का मजाक मत उड़ाइए, उसे आप सांत्वना देने का काम कीजिए, आप हमेशा बड़े बने रहोगे। कहते हैं कभी किसी का उपहास नहीं उड़ाना चाहिए, क्योंकि हम सबके जीवन की प्रत्येक परिस्थिति परिवर्तनशील है। आज कुछ और है, कल कुछ और हो सकता है। जो आज है वो कल नहीं रहेगा। किसी को भी तुच्छ समझकर उसकी निंदा ना करें। समय किस करवट बैठ जाए किसी को नहीं पता। कब बड़ा छोटा हो जाए, छोटा बड़ा हो जाए, ये भविष्य पर निर्भर है।
और भविष्य उसी का अच्छा होता है जिसका वर्तमान सही है। इस धरती पर बल बुद्धि विद्या से संपन्न अनेकों अनेक हुए हैं। किसी को धन का मत था, किसी को रूप का मत था, किसी को बल का मत था, किसी को पद का मत था, परंतु कोई भी ज्यादा दिन तक अपने मद को लेकर नहीं जी पाया। दर्शक बंधुओं, ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली कहानी में नई ज्ञान चर्चा के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।